Hello and welcome to exam wings. Exam wings की इस वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हो L I C double A O का नोटिफिकेशन आ चुका है और L I C A D O का भी नोटिफिकेशन आ चुका है। तो L I C double A O जो कि एक क्लास वन ऑफिसर होता है, उसको सैलरी कितनी मिलती है, उसकी ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स क्या है, प्रोफाइल क्या है, क्या चीज़ें उसको मिलती हैं और क्या बेनिफिट्स उसको बाकी जॉब्स में से अलग मिलती हैं, क्यों L I C double A O एक अच्छी जॉब है और क्या आपको इसके लिए अपनी जी जान लगा देनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में देखेंगे, बात करेंगे और डिटेल में समझेंगे। अगर आप मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हो तो आप जानोगे कि मैंने Lic के ऊपर बहुत सी वीडियोस बनाई हैं पास में। मैंने पहले भी कई बार कहा था Lic की नोटिफिकेशन आने वाली है, मैं पिछले एक साल से कह रहा था। Lic के बारे में, डबल ए ओ के बारे में मैंने और भी वीडियोस बनाई हैं, कुछ पुरानी हैं। आने वाले वाले टाइम में मैं आपके लिए कुछ और वीडियोस लेके आऊँगा। मैंने लाइन अप कर रखा है एक ए डी ओ का इंटरव्यू, असिस्टेंट लेवल पे कुछ हैं उन लोगों का इंटरव्यूज़ और डबल ए ओ का इंटरव्यूज़। ये सारी चीज़ें मैं आपके लिए आने वाले समय में लेकर आऊँगा। साथ ही साथ मैं कोशिश करूंगा कि आपको प्रोवाइड कर सकूं कुछ सीनियर ऑफिसर से अगर मैं बात करा पाऊँ तो वहाँ पे भी आपको बात कराऊंगा। उसके सिवा बाकी और भी Lic की इन एंड आउट में जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए ना, आप कमेंट में मेंशन करो, मैं प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है। तो आई कैन टेल यू इस समय इस प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे आप ये वीडियो देख रहे हो, I am one of the person who has very core detail information यहाँ पे Lic में, तो जो चाहिए बताऊंगा। तो L I C double A O की जॉब प्रोफाइल थोड़ी पहले समझ लेते हैं, क्योंकि देखो मैं बहुत बेसिक लेवल पे बात करता हूँ। आपको नौकरी करनी है, ठीक है, और नौकरी करने में अगर मज़ा नहीं आएगा तो नौकरी में टिक नहीं पाओगे। आदमी रोता है, दुखी होता है, फिर दूसरी जॉब के लिए सर्च करता है, तो आप दूसरे कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के लिए फिर ट्राई करने के बारे में सोचोगे। इस जॉब को लेने के बाद 95%, 5% फिर भी छोड़ रहा हूँ, 95% students will not want to leave this job for any other job unless it is RBI, NABARD, SEBI या फिर यूपीएससी। इन एग्जामिनेशन को छोड़ के कोई पीओ के लिए इसको नौकरी को नहीं छोड़ेगा, कोई एसएससी के लिए इस नौकरी को नहीं छोड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे ऐसे बेनिफिट्स मिलेंगे ना जो आप सोच भी नहीं सकते। तो थोड़ा सा बेसिक समझ लेते हैं कितना मजा आने वाला है जॉब करने में, कितना पैसा मिलने वाला है। अगर आपने अभी चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। Help me grow so that I can provide you more information. ठीक है, तो एक लाइक तो बनता है इतने पे। एनीवेज लेट्स स्टार्ट इट. जो भी एक न्यूली हायर्ड एम्प्लॉय होगा उसका वन ईयर का प्रोबेशन पीरियड होता है। वन ईयर में आपको कंफर्मेशन मिल जाता है, किसी किसी केसेस में दो साल तक एक्सटेंड किया जा सकता है। ये कैसे केसेस होते हैं एक शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। ऐसा केस जहाँ पे जैसे आप किसी वजह से आपको बहुत लंबी मेडिकल छुट्टी लेनी पड़ गई, कुछ इमरजेंसी के कारण आप नहीं आ पा रहे हो ऑफिस, तो वहां पे ये आपका एक्सटेंड हो सकता है। या आप बहुत खराब परफॉर्मेंस कर रहे हो तो वहां होता है। मैक्सिमम बच्चों का यहाँ पे हो जाता है फाइनल वन ईयर में कम, उनको प्रोबेशन कंप्लीट मान लिया जाता है।
तो basically L I C double A O जो होता है ना, वो एक डेस्क जॉब है, अनलेस एंड अनटिल आप एडमिन छोड़ के, ठीक है, सेल्स में नहीं जाते हो। अब कहोगे सेल्स का मतलब L I C double A O से क्या मतलब है, क्योंकि आपके पास ऑप्शन होता है जब आप प्रोबेशन कंप्लीट कर लोगे कि आप सेल्स में मूव करो। सेल्स में मूव करने के भाई साहब इतने फायदे हैं ना कि अब आप सोच नहीं सकते, और वो फायदे मैं बताऊंगा। सेल्स में होता क्या है, बेसिकली मैंने अपनी पुरानी वीडियो में बताया है कि आप A B M S assistant branch manager sales बन जाओगे, ठीक है। वो बेसिकली एक डबल ए ओ लेवल के ऑफिसर्स को बना दिया जाता है, मतलब Lic अलाउ करती है, बट क्योंकि आजकल थोड़ा सा सीनियॉरिटी ज़्यादा बढ़ गई है और सारी चीज़ें, तो कई बार ऐसा होता है कि ए ओ लेवल पे भी वहाँ पे कुछ लोग दिख जाते हैं, बट एक double A O A B M S बनने के लिए एलिजिबल होता है एज पर नॉर्म्स, ठीक है। वो सब प्रमोशन और ये सारी चीज़ें ना अभी इस वीडियो में मैं आगे बात करूंगा, मैं बस एक थोड़ा सा मजा दे रहा हूँ कि आप असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर बन जाओगे तो वहाँ पे तो भाई सेल्स में चले जाओगे। नेक्स्ट पॉइंट है कि <coughs> ये जो होता है ना, इट बेसिकली अराउंड, जो मैंने कहा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क आपको करना होता है। एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब कि आपको टीम, लोग, कंपनी, Lic के इन एंड आउट जितने भी होते हैं वो सब मैनेज करना है। अब क्या मैनेज करना होता है, Lic करती क्या भाई, इंश्योरेंस बेचती है। आपको इंश्योरेंस जाके बेचना नहीं है, लेकिन जो लोग बेच रहे हैं उनसे बात करनी है आपको। वो कौन बात करता है, वो ए बी एम एस होता है। अब जितने लोगों की सैलरी बन रही है वो कौन करता है, एक डबल ए ओ देखता है। भाई पॉलिसी बिक गई, उस पॉलिसी का सारा रिकॉर्ड तो कोई मेंटेन करेगा, डबल ए ओ देखेगा, ठीक है। वो सारी चीजें डबल ए ओ के हाथ में आती हैं, जॉब प्रोफाइल में आती हैं। वो कैसे आएंगी अभी मैं आपको धीरे धीरे सारी चीजें बताता हूँ थोड़ा डिटेल में। <coughs> उसके बाद आता है कि formulating new schemes and checking the already existing schemes and policy. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि डबल ए ओ नई स्कीम, अगर आप उस तरह के डिपार्टमेंट में चले जाते हो, अब किस तरह के डिपार्टमेंट में जाने की मैं बात कर रहा हूँ मैं आपको एक बार मैं बताता हूँ। Lic में कई अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं। सिर्फ से, सिर्फ ये नहीं होता कि सिर्फ पॉलिसी बेचनी है। पॉलिसी अगर आ गई तो पीएस है, पॉलिसी सर्विसेज। पॉलिसी सर्विसेज का मतलब हो गया कि अब भाई मैंने पॉलिसी ले ली है तो कोई एक ऐसा बंदा होना चाहिए ना कि मुझे अपनी प्रीमियम कितनी ड्यू है, कितनी पे हो गई है, कितना बचा है, उसे कौन बताएगा? वो सेल्स वाला बंदा तो बताएगा नहीं, तो ये पॉलिसी सर्विसेज वाले बताएंगे। आपको पेमेंट करवानी है तो पॉलिसी सर्विसेज पे जाना होगा कि जैसे मुझे अपना क्लेम लेने जाना है, ठीक है। उसके बाद क्लेम्स के लिए बेसिकली अलग से डिपार्टमेंट है, क्लेम्स करके C L E I M S claims करके एक डिपार्टमेंट होता है जो आपको पॉलिसी का सारा क्लेम जो भी होता है ना, डेथ क्लेम और ये सब देता है। उसके बाद एक होता है आपका ओएस डिपार्टमेंट होता है। अब भाई इतने बड़े ब्रांचेस हैं, उनको मेंटेन भी तो कोई करेगा, तो उनका पूरा मेंटेनेंस कैसे होती है, क्या हो रहा है, सारे ब्रांचेस में सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, सारे सिस्टम चल रहे हैं, एसी चल रही है, तो ये ओएस देखता है। ऐसे ही कर करके, ठीक है, एचआर है, मार्केटिंग है, ठीक है, आईटी डिपार्टमेंट है, तो ऐसे बहुत से डिपार्टमेंट हैं जहां पे आपकी पोस्टिंग हो सकती है और आप खुद भी अपना ट्रांसफर के लिए रिक्वेस्ट भी कर सकते हो, डिपेंडिंग ऑन आपकी किस चीज़ में इंटरेस्ट ज़्यादा है।
ठीक है। उसके बाद आता है कि जैसे अभी मैंने बताया ना कि सुपरवाइजिंग फाइलिंग क्लेम्स, जो क्लेम्स का काम होता है, क्लेम्स में क्या करते हैं, and settlement of the customers. <clears throat> वही ये कौन देखता है, ये एओ देखता है, क्योंकि ये सारी फाइल्स जब असिस्टेंट के पास से ऊपर आती है तो वो एओ के पास आती है और वो एओ देखता है। जैसा कि असिस्टेंट होते हैं, जैसा कि आपने जानते हैं कि अभी कुछ साल पहले असिस्टेंट 2019 में हुई थी, असिस्टेंट का प्रमोशन होने के बाद एचजीए बनते हैं, ठीक है। एचजीए बनने के बाद, ठीक है, आप डबल एओ बनते हो, तो यहाँ पे आप हो गए क्लास वन पे, ये होता है क्लास थ्री और बीच में एक आता है क्लास टू, वो होता है एडीओ, ठीक है। ये बेसिकली ये बहुत मस्त जॉब होती है, बहुत इसके बारे में मिसकंसेप्शंस लोगों को भरा हुआ है, इस पर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा। एडीओ में अगर आप काम कर गए, लाखों में खेलोगे, कोई गवर्नमेंट जॉब में एक नंबर में इतना पैसा नहीं मिलता जितना एडीओ मिलता है। एडीओ के लिए मैंने वीडियो बनाई है, वो तो आप एक बार देखने का कष्ट जरूर करना। आगे बात करते हैं, ठीक है। अब है rendering assistance and coordinating with the respective other department as well. तो आपको अलग-अलग डिपार्टमेंट से कोऑर्डिनेट करना हो सकता है, भाई कुछ पॉलिसी का आया है, कुछ चीज़ें पता करनी है, आपको अलग-अलग फैसिलिटीज़ मिलेंगी, तो वो सब कैसे मैनेज करना है, वो सारी चीज़ें कोऑर्डिनेट करता है एक एओ। इसका एक और होता है, एक होता है C R M department, customer relationship, ठीक है। कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजर जो होता है वो बेसिकली कि आपके जो भी कंप्लेंट्स आते हैं, जो भी इश्यूज आते हैं, बहुत से ऐसे क्लेम्स आते हैं कि मैंने प्रीमियम दिया, मुझे पेमेंट नहीं मिला, तो उस तरह की सारी चीज़ें कौन हैंडल करता है, एक एओ के पास से होती है, सारी फाइल जाती है, उनको इंटरेक्ट करना होता है, उनको सॉल्यूशन प्रोवाइड करना होता है, उनकी कोई भी क्वेरी होती है, आर टी आई वाई आती है, उन सारी चीज़ों में आपको प्रोएक्टिवली काम करना होता है। ये तो नॉर्मल बात हो गई, टाइम पे अपना काम करना होगा। डिपार्टमेंट अथॉरिटीज़ आपको अलग-अलग काम देती रहती है, अलग-अलग टाइम पे जैसे जैसे काम आएंगे। तो job profile basically double AO एक डेस्क जॉब है। उसके साथ आप जब प्रमोशन लोगे और अगर आप सेल्स और मार्केटिंग में चले जाते हो तब वो डेस्क नहीं रह जाती, लेकिन अगर आप चाहो तो आप एडमिन में थ्रू आउट अपने लाइफ रह सकते हो, आप सेल्स में मत जाओ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि तब आपका प्रमोशन नहीं हो, प्रमोशन तब भी होगा और उसी लेवल पे होगा, लेकिन वो नॉन सेल्स प्रमोशन होंगे। लेकिन असली मजा, असली पैसा, असली इंजॉयमेंट, असली फन सेल्स में आएगा। एक और पॉइंट्स हैं, जैसे कुछ फैक्चुअल एरर्स आ रही है, सारे फाइल्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, चेक करने, मतलब आप एक सुपरवाइजर के रोल में होगे, आपके नीचे लोग काम कर रहे होंगे, आप उनको मॉनिटर कर रहे होगे। जो एक एबीएमएस होता है ना, वो एक ब्रांच में सेल्स लाने के लिए रिक्वायर्ड होता है। उसके अंदर जितने एजेंट्स बनते हैं, क्योंकि अब ये सेल्स का काम हो गया तो सारे एजेंट्स इनके अंदर होते हैं, इनके साथ एक तरह से ऑफिशियली अगर पूछो तो एडीओ इनके अंडर होते हैं और इनको जवाब देना होता है और इनसे बिजनेस लाना होता है। तो एक ब्रांच में 700, 500, 700, 1000 तक एजेंट्स हो सकते हैं। आप 1000 लोग को सुपरवाइज करते हो, आप एक मैनेजर होते हो, उतने बड़े ऑफिसर पे होते हो, तो आप समझो कि आप कितनी बड़ी टीम चला रहे हो। तो एक बड़ी अच्छी पावर वाली पोस्ट फील होती है जब आपको कई लोगों को मैनेज करने के लिए मिलता है, ठीक है, सब चीज़ें आपके अंडर होती हैं। अब बात करते हैं करियर ग्रोथ के बारे में। करियर ग्रोथ LIC का मैं ये नहीं कहूँगा it is as fast as banking, but it is very smooth, relax.
एज कंपेयर टू बैंकिंग। अगर आप बैंक से कंपेयर करोगे ना तो आप हंड्रेड परसेंट कहोगे कि Lic का करियर बहुत स्मूथ है और बहुत रिलैक्सिंग है। जो एक वर्ड है जो अक्सर बैंक में नहीं देखने को मिलता है, वर्क लाइफ बैलेंस, यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे आप टाइम से आ सकते हो, सारी चीज़ें आपको मिल सकती हैं। बट यहाँ पे आपको प्रमोशन के लिए ना पाँच सात साल तो लग ही जाते हैं एक प्रमोशन में। जहाँ पे बैंकिंग में आपको तीन से चार साल में प्रमोशन देखने को मिलता है, वहीं यहाँ पे पाँच से सात साल में एक प्रमोशन होता है। बट अगेन मैं कहूँगा क्योंकि अब बहुत ज़्यादा रिटायरमेंट हो रहे हैं, ठीक है, और अगले तीन साल से चार साल के बीच में एक बहुत बड़ा चंक ऑफ Lic रिटायर होने वाला है, तो हो सकता है आने वाले समय में ये Lic में जो प्रमोशंस हैं वो थोड़े फास्ट हो जाएंगे, ठीक है। एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम हर लेवल पे आपको काम करने के बाद आप फर्स्ट प्रमोशन के लिए जब आप होगे तो ये आपका, आप डबल एओ से एओ हो जाओगे, आप असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हायर हो रहे हो डबल एओ, ठीक है, यहाँ पे आप एओ हो जाओगे। एओ को अगर हम सेल्स की भाषा में बात करें, अगर आप सेल्स में ट्रांसफर लेते हो तो यहाँ पे आपको मौका मिलेगा ब्रांच मैनेजर बनने का, या फिर अगर आप सीनियर एओ हो, मतलब आप एओ चार पाँच सात साल रह चुके हो, तो आपको सीनियर ब्रांच मैनेजर भी बनाया जा सकता है। <clears throat> सैलरी वैलरी का ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है ब्रांच मैनेजर और सीनियर मैनेजर में। बेसिकली ये आपकी लोकेशन, आपकी पोस्ट, आपकी पावर पे थोड़ा सा डिपेंड करेगा। ब्रांच मैनेजर बेसिकली जो छोटी ब्रांचेस होती हैं, स्मॉल ब्रांचेस या सैटेलाइट ब्रांचेस होती हैं, ठीक है, वहां पे बनते हैं। सीनियर ब्रांच मैनेजर आपका वो होता है जो एक थोड़ी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ब्रांचेस होती हैं, जो बड़ी ब्रांचेस होती हैं, वहां पे आपको सीनियर ब्रांच मैनेजर बनाया जाता है। उसके बाद इंटरनल बहुत से हॉरिजॉन्टल होते हैं, अलग-अलग तरीके के पोस्ट होती है, ठीक है, बट वो आप एओ ही रहोगे। फिर आप चार पाँच साल बाद फिर उसके बाद आप दूसरा प्रमोशन पाओगे और वो होगा आपका एडीएम, असिस्टेंट डिविजनल मैनेजर। अब ये देखो, आप डिविजनल मैनेजर हो, मतलब आप एक पूरा डिवीजन। अब जब मैं आपको थोड़ा सा हायरार्की समझाता हूँ, ब्रांच होती है, ठीक है, ब्रांच के अंदर कई एजेंट्स आते हैं, ऐसे ही डिवीजन होता है, डिवीजन के अंदर कई ब्रांच आती है, ठीक है, मल्टीपल ब्रांचेस होती हैं। एक अच्छा डिवीजन जो होगा उसमें बीस से बाईस ब्रांचेस होंगी, ठीक है, और छोटे मोटे जो डिवीजन होते हैं उसमें दस बारह ब्रांचेस होती हैं। तो आप ये चीज़, एक चीज़ देखो कि असिस्टेंट डिविजनल मैनेजर मतलब आप एक डिविजनल मैनेजर हो, मतलब आप सारे जितने ब्रांचेस आपके अंडर आ रही होंगी ना, उन सारों को मैनेज करने का काम कौन कर रहा होगा, आप कर रहे होगे। अब आप यहाँ पे बेसिकली ना किसी एक डिपार्टमेंट के हेड बनते हो। जैसे अगर आप डिवीजन में हो, ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप डिवीजन में आपकी पोस्टिंग होती है, यहाँ ब्रांचेस में भी पोस्टिंग हो सकती है, ब्रांचेस में अगर आपकी पोस्टिंग होती है तो आपको चीफ ब्रांच मैनेजर बनाया जाता है, ठीक है। और अगर आपका डिवीजन में पोस्टिंग होती है तो एक कोई डिपार्टमेंट है, जैसे मैं पीएस, क्लेम्स, सीआरएम, एस, ओएस, तो उसके आप हेड बन जाते हो, ठीक है। अब आप उसके हेड होते हो और आपके अंडर कई एओ और डबल एओ काम करते हैं, ठीक है। आप उनके हेड होते हो और ये सब लोग मिलके ब्रांच का कोई एक डिपार्टमेंट को पूरा हैंडल करते हैं। मतलब अगर आप दस ब्रांचेस हैं, बीस ब्रांचेस हैं, तो बीस ब्रांचेस में अगर आप ओएस के हेड हो, मतलब कि उस बीस ब्रांचेस में हर ब्रांच में कुछ एसीज, फर्नीचर्स, टेबल, जितनी भी चीज़ें हो सकती हैं उन सारे का सारे का रिकॉर्ड रखना, परचेज करना, मेंटेन करना, ये सारा आपके थ्रू होगा, ठीक है। तो आप एक बहुत बड़े ओवरऑल, अगर आप क्लेम्स में हो तो हर ब्रांचेस में, हर ब्रांचेस में पॉलिसीज आ रही हैं, उनका क्लेम हो रहा है, वो आपके थ्रू होगा। अगर आप पॉलिसीज में हो तो हर ब्रांच की जो पॉलिसीज नहीं बन रही हैं उन सारे चीज़ का डॉक्यूमेंटेशन आपके थ्रू होगा। उसके बाद आते हैं divisional manager, DM. DM basically वो भी, अ, डिपार्टमेंट के हेड्स होते हैं, या फिर और लेवल पे, अ, कुछ सेल्स में अगर आप जाते हो तो आपको ब्रांच मैनेजर, कुछ रेयर केसेस में ही वो आपको डिविजनल मैनेजर देखने को मिलेंगे, जो ब्रांच मैनेजर होते हैं, बहुत सीनियर लेवल के ब्रांच मैनेजर होते हैं। और बहुत बड़ी ब्रांचेस जो होती हैं, जो 50 करोड़ 100 करोड़ का बिजनेस करती होती हैं, उस तरह में वहाँ आपको ब्रांच मैनेजर बनाया जा सकता है। मैं ब्रांच मैनेजर क्यों बात कर रहा हूँ, <coughs> इस तरह के ब्रांच मैनेजर तब बनते हैं जब आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं या फिर आपको किसी कारण से किसी ब्रांच में भेजा जाता है, डिवीजन में जगह नहीं होती है, जनरली वो डिवीजन में ही पोस्टेड होते हैं। इसमें आपको इस लेवल पे आते आते ना आपके अंदर बहुत बड़ी टीम होती है, आप बहुत बड़े रिक्वायरमेंट कर रहे हो, मैनेज कर रहे होते हो टीम की, आपके अंदर बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट आते हैं, मतलब आप एक नहीं कई डिस्ट्रिक्ट की ब्रांचेस, लेट से अगर आप दिल्ली में हो तो दिल्ली के आसपास के जो भी ब्रांचेस होंगी वो सारी, अगर आप लेट से नॉर्दर्न जोन में हो तो आपके अंदर आगरा, मेरठ, मुरादाबाद कई ब्रांचेस आ रही होंगी, मुंबई में हो तो आसपास के जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स होंगे वो आपके अंडर आ रहे होंगे। तो ऐसा होता है कि ब-, 7-8 डिस्ट्रिक्ट्स तक आपको पूरा मैनेज करना पड़ता है अकेले। अब इन लोग को जो बेनिफिट्स मिलते हैं वो तो अलग ही लेवल के बेनिफिट्स मिलते हैं। कार मिलती है, LIC एकमात्र ऐसी गवर्नमेंट जॉब है जिसका मैं जो सबसे बड़ा यूएसपी मानता हूँ ना, कि ये कहती है अपने एम्प्लॉयर से एक लेवल पे आने के, अगर आप सेल्स में हो आपको कौन सी कार पसंद है। आपने सुना होगा सरकारी गाड़ी मिली है, सरकारी गाड़ी मिली है। सरकारी गाड़ी क्या होती है कि ये कोई गाड़ी होती है वो आपके घर आके खड़ी हो जाती है और वो फिक्स हो जाती है। LIC कहती है नहीं नहीं नहीं, तुमको कौन सी कार पसंद है। अभी इसके बारे में थोड़ा सा मैं और बात करूंगा कि कार के बारे में कैसे कार मिलती है, ठीक है। तो अभी मैं उस चीज़ को थोड़ा सा, तुमको कौन सी कार मिलती है मतलब वो आपको पसंद की कार देंगे, वो बात अभी मैं थोड़ा आगे करूंगा। आगे प्रमोशन के बाद आपको सीनियर डिविजनल मैनेजर बनने को मिलता है, एसडीएम बनते हो आप, और वो पूरा का पूरा डिवीजन आप हेड कर रहे होते हो। मतलब आप अब डिविजनल मैनेजर्स और एडीएम के ऊपर बैठ के उन सबको मैनेज कर रहे होते हो, पूरा का पूरा डिवीजन आपके लिए मिलता है, ठीक है। तो इंडिया में जितने भी डिवीजन्स होते हैं उसके अपने एक हेड होते हैं, वो डिवीजनल मैनेजर होता है। उसके बाद आते हैं फिर जोन्स पे। जोन में आप जोनल मैनेजर होते हैं, आरएम होते हैं, रीजनल मैनेजर्स होते हैं। उस लेवल पे आने के बाद आप अपने रिटायरमेंट तक मान के चलो कि आप इस लेवल तक पहुंच सकते हो। कुछ ऐसे होंगे जो 21-25 साल की एज में अगर आप ज्वाइन कर रहे हो, आप बहुत यंग ज्वाइन कर रहे हो, तो देयर इज हाई पॉसिबिलिटी कि आप इससे भी ऊपर जोनल मैनेजर से ऊपर जाओ, ईडी तक लेवल पे जा सकते हो। बट वो थोड़ा चांसेस कम होती है क्योंकि वहाँ पे हायर की थोड़ी सी बहुत लिमिटेड होती है, सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। क्योंकि पैरामीटर स्ट्रक्चर होता है भाई, ऊपर कम पोस्ट होगी, नीचे ज़्यादा पोस्ट होती है, क्योंकि आप सबके हेड होते जाते हो। तो एक थ्रू आउट लाइफ अलग लेवल के क्लास पे आप लाइफ जियोगे। थोड़ा सा मैं सैलरी स्लिप की बात करता हूँ, सैलरी स्ट्रक्चर के बारे में बात करता हूँ, ठीक है। थोड़ा लंबी वीडियो होती जा रही है बट मैं फिर भी थोड़ा सा इसको लंबा करता हूँ। एनीवेज, बेसिक पे जो है वो 53,600, भैया बेसिक पे 56,300 है। एक बार जरा गूगल सर्च करके कमेंट सेक्शन में I B B S P O का बेसिक पे और इन हैंड सैलरी मेंशन कर देना, एस वाई पी ओ का बेसिक पे और इन हैंड मेंशन कर देना। बेसिक पे तैंतीस छत्तीस हज़ार के आसपास है इन लोग का, यहाँ बेसिक पे इतना है, इन हैंड इतना इतना जाएगा ना कि आप सोच भी नहीं सकते। आपको एच आर ए मिलेगा डिपेंडिंग ऑन आपकी कहाँ पे हो, सेवन एट नाइन परसेंट पे आपको उसके ऊपर सी सी एस मिलता है, सी सी ए मिलता है, ठीक है, सिटी कंपनसेशन अकाउंट होता है जिसमें आपको थ्री परसेंट फोर परसेंट, कुछ जगह पे जीरो परसेंट भी होता है जहाँ पे आपको नहीं मिलता है सिटी कंपनसेशन। उसके बाद आपको डी आर ए मिलता है, D R A approximately forty percent चलता है जो हर समय रिवाइज होता है हर क्वार्टर में, कभी ज़्यादा भी हो जाता है कभी कम भी हो जाता है, तो ये फिक्स नहीं होता है, ये सैलरी आपकी कभी ज़्यादा भी कर सकता है कभी कम भी कर सकता है। तो इन हैंड सैलरी की मैं बात करता हूँ, मैं थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ वीडियोस को, ठीक है। इन हैंड सैलरी अगर मैं बेसिक पे, ये थोड़ा सा पुरानी स्लिप है, I am still sharing this thing, ठीक है। बेसिक पे आपकी फिफ्टी सिक्स थाउजेंड इन की थी, ठीक है, ये ए डी ओ है, ठीक है, ठीक है, तो इनकी fifty six thousand two hundred forty five थी, ठीक है। उसके बाद इन्होंने जो कैडर पे में उनको फोर्टी फाइव हंड्रेड का वो मिला, डी ए उनका इस समय नाइनटीन थाउजेंड बना था, ये थोड़ी सी पुरानी स्लिप है, ठीक है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस इनको मिल रहा था नाइनटीन सिक्सटी। उसके बाद इन्होंने इनके डिडक्शन हुए, इन्होंने क्या कहते हैं पेंशन डिडक्शन में सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड दे दिया, ठीक है। लाइसेंस फी क्वार्टरली ये टू सिक्सटी एट रुपीज़ की, इनकम टैक्स का इनका टू थाउजेंड रुपीज़ कटा है। स्पोर्ट्स क्लब इन्होंने स्पोर्ट मेंबरशिप जहाँ पे इन्होंने घर लिया हुआ है वहाँ पे स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ थी तो इन्होंने उसका लिया हुआ है तो फिफ्टी रुपीज़ उसका एक ही कटा है। मेडिक्लेम इन्होंने ले रखा है वन थर्टी एट रुपीज़, ये जनरल मेडिक्लेम है फॉर ऑल स्कीम्स। तो ये न्यू जी आई है, ठीक है, जनरल इंश्योरेंस वो वन थर्टी सेवन रुपीज़ और टू फोर्टी सेवन ये G T I S risk है। ऑप्शनल मेडिक्लेम मिलता है आपको अप टू, इस समय उसको बढ़ा के सेवेंटी फाइव लाख कर दिया गया है, मेडिक्लेम अप टू सेवेंटी फाइव लाख, ये ऑप्शनल होता है, आप नहीं देना चाहते हो मत दो, ठीक है। तो ये है थ्री सिक्सटी सेवन रुपीज़ का, जी I S premium है थ्री जीरो फाइव जीरो का, ठीक है। इन्होंने एक व्हीकल एडवांस ले रखा है थ्री थाउजेंड का। तो इनकी इन ओवरऑल जो सैलरी बनी वो eighty one thousand nine hundred ninety eight rupees बनी। किसी ऑफिसर लेवल पे आप बैंक में ये सैलरी नहीं देखोगे। इन हैंड सैलरी सिक्सटी फाइव thousand है क्योंकि इन्होंने डिडक्शन थोड़े इनके ज़्यादा हैं, यहाँ पे आप इनके डिडक्शन देखो तो ज़्यादा हो गए हैं इसलिए, but sixty five thousand in hand सारी फैसिलिटी कटने के बाद कम नहीं। अब मैं पर्क्स की बात करूंगा कि सिक्सटी फाइव तो आपको मिल गया, ये तो आपके पॉकेट में आ गया, अब इसके ऊपर क्या मिलेगा? इसके ऊपर आपको न्यूज़पेपर का जो पैसा होता है, अगर आप न्यूज़पेपर लगाते हो और क्लेम करते हो तो आपको न्यूज़पेपर खरीदने के लिए LIC कहेगी यार एक काम करो, सैलरी तो तुम ले रहे हो, न्यूज़पेपर तुम मेरे पैसे से पढ़ो। उसके बाद आपको कहती है LIC कि दो हज़ार रुपये तक का हम मेड अलाउंस, ये अभी रिसेंटली शुरू हुआ है, दो साल से पहले नहीं मिलता था मेड अलाउंस, तो ये मेड अलाउंस आपको मिलेगा, ठीक है।
मेड अलाउंस मिलना शुरू हो जाएगा। मेड अलाउंस के बाद आपको मोबाइल के लिए मिलेगा। हर थ्री इयर्स पे आप डिपेंड करता है किस कैडर में हो, fifteen thousand to twenty five thousand rupees का Lic कहेगी कि फ़ोन खरीद लो। <clears throat> मतलब it is कि नहीं कि आपको सैलरी में पैसा कट रहा है या एक्स्ट्रा मिल रहा है, नहीं, आपको मोबाइल खरीदना है, स्लिप जमा करनी है, आपको पैसा मिल जाएगा। कितना? पंद्रह से पच्चीस हज़ार। मतलब हर तीस साल में आपको अभी जो है, अभी जो रूल है वो तीन साल पे है, आगे हो सकता है उसको और कम कर दें। तो भैया आपके मोबाइल का खर्चा भी खत्म हो गया। फर्नीचर, एक बात बताओ, एक बार आप घर में फर्नीचर खरीद लेते हो, कितनी बार फर्नीचर चेंज करते हो? आप भी अपने घर में देख रहे होगे दस दस साल तक फर्नीचर चलते हैं, पंद्रह पंद्रह साल तक फर्नीचर चलते हैं, सोफा वोफा कोई रोज नहीं चेंज कर रहा। Lic कहती है नो, मेरा एम्प्लॉय हर वन पॉइंट फाइव लाख के लिए, अरे सॉरी, वह हर फाइव ईयर्स में वन पॉइंट फाइव लाख उसको हम देंगे फर्नीचर खरीदने के लिए। उसमें आप टीवी खरीद लो, फ्रिज खरीद लो, मतलब जो लेटेस्ट टीवी आए ना, बदलते रहो हर कुछ साल पे, लेटेस्ट फ्रिज लेते रहो, ठीक है। डेढ़ लाख का टीवी थोड़ी ना खरीद लोगे एक बार में। फ्रिज, वॉशिंग मशीन जो भी आ रहा है अप टू टाइम आप अपडेट करते रहो, मतलब आपका घर भी एकदम लेटेस्ट फैशन का लगेगा। और जो आपकी जो सैलरी रखी थी सिक्सटी फाइव थाउजेंड वो तो रखी हुई है, मतलब उससे आपको टीवी, फ्रिज और क्या कहते हैं मोबाइल फ़ोन तो खरीदना ही नहीं है। अब हम बात करते हैं कार की। अगर आप सेल्स में चले गए, अगर आपने डिसाइड किया कि you are eligible for sales, अगर आप नॉन सेल्स में भी हो तब भी आपको स्पेशल बेनिफिट्स के कार मिल, पे मिलते हैं, बट वो थोड़े कम है। मैं सेल्स की अभी पहले बात करता हूँ। Lic एकमात्र ऐसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो अपने एम्प्लॉय से ये नहीं कहती कि ये गाड़ी है आपके घर भिजवा दे रहे हैं ना, वो कहती है आपको कार कौन सी पसंद है, मेरी तरफ से ये लो पंद्रह लाख रुपए, डिपेंडिंग ऑन कि आप किस पोजीशन पे हो, दस से पंद्रह लाख रुपए आपको हम दे देंगे एक्स शोरूम प्राइस का। एक्स शोरूम का मतलब होता है ये एक्स फैक्ट्री से कम होती है, ex factory sorry ex factory price पे ये एक्स शोरूम से कम होती है। जो आप शोरूम में गाड़ी देखने जाते हो वो एक्स शोरूम मिलती है, फिर आप देखते हो ऑन रोड कितने की मिल रही है, ठीक है, ये तो आप जानते ही ऑन रोड कितने की पड़ेगी, ये दो चीज़ आप जानते हो, ये चीज़ आप नहीं जानते हो। एक्स फैक्ट्री होती है बेसिकली कि कितने में वो गाड़ी उस कंपनी ने बनाई, तो अगर वो पंद्रह लाख की बनी तो वो शोरूम आते आते सोलह सत्रह की हो जाएगी और रोड पे आते आते बीस की हो जाएगी, अट्ठारह, ठीक है। तो आपको पंद्रह से बीस लाख तक की गाड़ी आराम से मिल जाएगी आपके पसंद की, आपके कलर की, और वो भी एवरी फाइव ईयर्स आपको वो कहते हैं एक नई गाड़ी खरीद लो, और पाँच साल बाद वो गाड़ी आपकी। <clears throat> मतलब ऐसा नहीं कि वो गाड़ी पुरानी वाली आपसे ले लेंगे, अगर आप सेल्स में तभी भी टिके हुए हो और तब वो आपसे कहेंगे सेल्स में एक और गाड़ी ले लो मेरी तरफ से पाँच साल बाद। I have seen people who have change three four cars in their career, ठीक है, तो आपको बहुत आराम से मिल सकती है, आपके पसंद की मिल सकती है आपके। और उसमें ही नहीं कि गाड़ी आप ले ले ली अब चलाओ, पेट्रोल का पैसा Lic कहती है यार मेरे से ले लो। Lic कहती है इसका जो इंश्योरेंस आता है ना वो भी I will pay. तो सारे बेनिफिट्स आपके, कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन इतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं देती। देर आर फ्यू, मैं भी उसका नाम नहीं ले रहा, but this is one of the finest thing यार।
आज के बंदों का शौक क्या होता है? मोबाइल, गाड़ी मिल रही है, फर्नीचर मिल रहा है, पैसा इतना ढेर सारा सैलरी मिल ही रहा है। उसके बाद आता है लोन पे। आपको घर का लोन लेना हो, आपको L I C L H F का आपने नाम सुना होगा, वहाँ से फाइव परसेंट, जो लोग दस परसेंट आठ परसेंट पे ले रहे हैं, आप पाँच परसेंट और दो परसेंट ढाई तीन परसेंट तक पे भी मिल सकता है आपको लोन, तो वो मिलेगा। उसके बाद होम लोन के बाद, इसमें मैंने एक पॉइंट नहीं मेंशन किया था, एल टी सी मिलती है। एल टी सी क्या होता है, हर दो साल पे आप एवरी टू ईयर इंडिया में कहीं पे भी up to six thousand kilometre travel कर सकते हो। आप एक बार मैप खोलना और कश्मीर से कन्याकुमारी का डिस्टेंस देखना, सिक्स थाउजेंड नहीं है, ठीक है। तो सिक्स थाउजेंड किलोमीटर आप एक ट्रिप मार सकते हो जाने की और सिक्स थाउजेंड किलोमीटर वापस आने की। इतनी की ट्रिप आप एयरलाइन से ले सकते हो या फिर फर्स्ट एसी से ले सकते हो, ठीक है। I guess second AC है, सॉरी, हाँ, फर्स्ट एसी और सेकंड एसी में मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ। या फिर आप या तो एयर टिकट ले लो, एयर टिकट नहीं ले रहे हो तो सेकंड एसी का टिकट आप ले सकते हो। अब बताओ भाई, घूमने का पैसा मिल गया, ठीक है, खाने पीने का पैसा, अरे फर्नीचर का मिल गया, मोबाइल का मिल गया, सारी चीज़ें आपको मिली जा रही हैं। करना क्या है, पढ़ाई, सिलेक्शन लेना है बस। और उसके बाद आता है लास्ट पॉइंट मेरा, सोडेक्सो मील कूपन। हर महीने सोडेक्सो मील कूपन क्या होता है, बेसिकली ये मील कार्ड देते हैं, वो आपके अटेंडेंस होता है। अगर आप टाइम से ऑफिस हो जाओगे तो उस दिन का आपको वो मिलेगा। वो per day three forty five rupees के आसपास होता है। मंथली आपका अप्रॉक्सीमेटली फोर थाउजेंड रुपीज़ के आसपास बनता है। इससे आप खाने का सामान खरीद सकते हो, लाइक दाल, चीनी, नमक, तेल, ये सब। मतलब सैलरी मिल गई, गाड़ी मिल गई, गाड़ी का पेट्रोल मिल गया, मोबाइल फ़ोन मिल गया, मोबाइल का रिचार्ज भी मिलता है एक लेवल पे, पाँच सौ रुपये तक का मोबाइल का रिचार्ज भी मिलता है। सोडेक्सो मील कार्ड मिल गया, खाने का भी मिल गया, सैलरी का करना क्या है यार? अब ये बताओ सैलरी का क्या करोगे, उड़ाओगे ही तो, बस पढ़ना है उसके लिए। अब लग जाओ, जितना टाइम है, जितनी ताकत है। LIC के बारे में कोई भी डाउट है पूछ डालो। इंश्योरेंस के बारे में कैसे पढ़ाई करनी है वो सारी बताऊंगा, सेशंस कैसे आगे तैयार कर रहा हूँ वो मैं सारी बताऊंगा। आपको बस लगना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट करो जो भी क्वेश्चन हो। All the best, good luck.